इस पहले जो फॉर यूनेट्स है आपके स्लेबस में उन सभी से जुड़े जो भी important topics है उनकी उपर मैंने videos upload कर दिया है आप वो देख सकते हो यह आप देख लो यह poem का main page है first page है इस तरीके से poem है इस तरीके से book है यह poem है एक satirical poem है और इसमें political star है star आपको बता है व्यंग जिसे कहते हैं हिंदी में व्यंग का मदलब होता है कि अ आप direct नहीं कहते कोई symbolism यूज करके आप वो जिच convey करते हो सटायर आपको पता है कैसे होता है मान लो कोई इंसान आप कहलो कि बुरा इंसान है ठीक है बुरा इंसान है मान लो सामने वाला वो आपको कहता है कि देखो मैं इतना बुरा तो नहीं हूना मैं भी अच्छा इंसा पान हूं तो आप उसे कहते हो पतले में हाँ हाँ मुझे पता है तुम कितने अच्छे हो तुम तो बहुत ज्यादा अच्छे हो तो आप जब यह कह रहे हो कि तुम तो बहुत ज्यादा अच्छे हो मतलब आप घुमा के यह बात कह रहे हो कि मुझे पता है तुम कितने अच मतलब है कि उस टाइम की politics के ऊपर एक तरीके का ये question मा खड़ा करती है उसका हास्य व्यंग present करती है satirety ये बुक allegorical है poem या book allegorical है allegorical का मतलब क्या होता है इसका हिंदी अनुवाद है प्रतिकात्मक प्रतिकात्मक उस टाइम पे जो political scenario था ना उस टाइम की जो politics थी उस टाइम राजा प्रजा जो king है उसके बेटों के साथ के king की कैसी life है वो सारी चीजे थी ना उसी को ये poem आप कहलो present करती है manifest करती उसी को शो करते है कि कैसी आपकी life है ठीक है allegorical का मतलब होता है कि प्रतिकात्मक की उसी टाइम को प्रतीत करते है कि ये कैसा हो रहा था सारी चीजे प्रतिकात्मक रिटन इन heroic couplets ये आप घहलो poem लिखने का एक method है इसके लावा ये publish हुई 1681 में ये भी आपने याद अखना है और last चीज ये है कि ये एक biblical tale है biblical tale biblical tale का मतलब होता है कि ऐसी कहानी जो bible से जुड़ी है ये bible में जैसी story है as it is story आप बता रहे हो ये bible में जो characters है उन्ही characters को use करके आपको story लिख रहे हो तो उसे कहते है biblical tale तो ये bible से जुड़ी है इसलिए तो ये चार चीज़े आपने याद अखनी है उपर वाली कि ये सारी इस poem के बारे में है और मैंने आपको बताया ना कि allegory allegory का मतलब होता है कि जो सामने हो रहा है उस माल वाज की टाइम पर क्या है प्राइम मिनिस्टर हमारे मोधी जी है हाना ग्रह मंतरी हो मिनिस्टर अमिद शाह है ये सारे मिनिस्टर जाओर किस तरीके की politics economics इंडिया में चल रहे है आप सभी जानते हो अच्छी है कि बुरी आप सबको पता है हम अच्छी बुरी में कहलो अपना नाम कहलो आप कुछ भी कहलो नाम चेंज कर देते हो स्टोरी जो हो रही है सेम एस इस हमारी politics में वही चीज आप लिखते हो तो इसे कहते है ऐलेगरी तो ये वाली जो पोईम ऐलेगरी थी ना किंग चार्ल्स टू एंडी एक्सक्लूजन क्राइसिस के उपर थी इंग्लेंड में 1679 से 81 के बीच में एक्सक्लूजन क्राइसिस चलता है किंग चार्ल्स उस टाइम पर राजा थी उसके दोर में उस दोर में जो सारी चीजे हुई ना उसी को करेक्टर बदल के इस पोईम में लिखा गया है ठीक समझेंगा आप अलेगरी का मतलब कि किस कहान को इन्होंने अपने करेक्टर दे के लिखा चलो अभी मैं आगे कंटिनू करने से पहले आपको बताऊंगा आपसे पूछूंगा कि आपको वीडियो कैसे लग रहा है अभी तक कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर लिखना अभी बहुत लंबा वीडियो होने वाला है य मुझे बहुत अच्छा लगता है तो वो आपने जरूर लिखके मुझे बताना है ठीक है और ब्रिटिश लिटरेचर वन की ओपर ही हमारा लास्ट वीडियो है अभी ब्रिटिश लिटरेचर टू की वीडियो आज या कल से ही मैं स्टार्ट कर दूँगा ओकि उसका पेपर 31 को है आपका मेरे ख्याल से लिखके मुझे बताना कि उसका पेपर कब है तो अलेगोरिकल में थोड़ा और देख लो ये जो पूरी पोएम है इस पोएम में जो राजा है प्रजा है किंग है आप कहलो उसके सब्जेक्ट है वो सभी कहां के है इसराइल के डिटेल में डिस्क कहा गया तो इसराइल कहा गया पोएम में ये किसकी अलेगरी है किसकी आप कहलो इमिटेशन है नकल है इंग्लैंड की ये सारी चीजे कहां पर रियालिटी में हो रही थी इंग्लैंड में जो रियालिटी में किंग था उसका नाम चार्ल्स सेकिंड था जो बुक में किंग का मौन माउथ, ठीक है, Duke of मौन माउथ, रियालिटी में, बुक में उसका नाम है, एबसलों, ठीक, एक और करेक्टर है, एकी टॉफल, एकी टॉफल, ये बुक में करेक्टर है, रियालिटी में इसका नाम था, आर्ल ओफ शेट्सबरी, ओके, ये भी अगर आप लिखना चाहते हो, लिख ले ना, इसके अच्छे माक्स मिल जाएंगे आपको, अगर आप ये सारे चीज़ाब, वहाँ पर मेंशन कर दो, क्योंकि रियालिटी को ही, इन्होंने करेक्टर बदल के बुक में लिखा ना, तो वो मैंने आपको बता रहा हूँ, रियालिटी में ये लोग कौन थे, और बुक में इनका क्या नाम है, ओकी, तो अभी मैं आपको पोईम डिसकस करके, explain करके बताऊंगा डेटेल में, तो पोईम की जो स्टोरी है, वो start होती है from इसराइल, ठीक है, इसराइल देश, आपको पता है ने, इसराइल एक देश है, है ना, जेरुसलेम उसका capital है, आप जानते हो, एन ओल्ड टाइम, पता ने किस टाइम की बहुत पुरानी टाइम की बात है, इसराइल की बात है, religion had not banned multiple marriages, उस टाइम तक ना, religion, यानि कि धरम ने multiple marriages को banned नहीं किया था, यानि कि इस time period तक religion ने ये नहीं कहा था कि एक इंसान एक ही marriage करेगा, किसी भी religion ने, तो इसलिए उस time पे बहुत, हर एक इंसान बहुत सारी शादिय करता था, man could have a mistress and a wife, ठीक है वो आपका लो, wife भी सकता था, mistress भी रख सकता था, और जो भी उसे रखना है वो रख सकता था, जितने मज़ी शादी करे, उस time पे इसराइल, क्योंकि इसराइल की बात हो रही है, तो इसराइल के king कौन थे, डेविड, ओके, और उसकी wife का नाम क्या था, Michelle, याद दखेगा, he had many other relations and kids, wife तो उसकी Michelle थी ना, लेकिन इसके लावा उसके बहुत सारे relations थे, बहुत सारी दूसरी ladies के साथ उसके relation हुआ करते थे, और उनी relations से उसके कई सारे बच्चे थे, he did not have his own legal son, लेकिन उसका अपना कोई legal son नहीं था, legal son का मतलब है कि जिससे अपने शादी की, उससे कोई बच्चा नहीं था, क्योंकि वो भी जो रानी है, royal blood है ना, राजाओ का खून है, वो लड़की भी जिससे उसने शादी की, उससे कोई बच्चा नहीं था, बाकि जो relation थे, उनसे उसके कई सारे बच्चे थे, he has kids with other ladies, दूसरी उसे कई सारे बच्चे थे, अपना कोई legal बच्चा नहीं था, कि अपनी wife से कोई बच्चा था, ठीक है, story यहां तक मेरे खाल से आपको समझाई होगी, अभी आता है, epsilon, was one of his illegal kids, illegal का मतलत होता है, गैर कानू, गैर कानू नहीं कि जो wife से नहीं है, किसी और से है, तो epsilon उन में से एक था, epsilon, इसका नाम याद लखना बहुत बार आएगा अभी, epsilon उन में से एक था, डेविड loves him the most, डेविड उसको सबसे ज़्यादा प्यार किया करता था, डेविड, epsilon, जबकि उसका legal son नहीं है, illegal son है, लेकिन उससे इतना प्यार क्यों करता था, he was loveable, क्योंकि वो बहुत त्यारा था, अच्छा बच्चा था, brave, बहुत ज़्यादा वीर था, वीर, योधा टाइप बंदा था, smart भी था, यानि कि समझदार था, he has proven his bravery in fights with other countries many times, और ना कई बार दूसरे देशों के साथ जब लड़ाई हुई, तो इसने अपना जिसे कहते हैं अपनी ताकत का लोहा मनवाया, अपनी bravery का लोहा मनवाया, दिखाया कि वो कितना brave है, Absalom ने, everybody loves him, हर एक इनसान उससे प्यार करता था, all people were Jew, most of people were Jew in the country, आपको पता हैं ना, जैसे लोग क्या होते हैं, लोग hippी होते हैं, muslim होते हैं, sikh, christian, यह हम लोग जाते हैं, जादतर हमारे यहाँ पे इन ही चार religion के लोग रहते हैं, यह Buddhist होते हैं, Jain होते हैं, यही लोग होते हैं ना, हमारे यहाँ पे जादतर, Jew भी क्या है, एक religion है, Jewish people, आप लोग समझते होंगे वैसे तो Jewish people, Jewish people जो कि उस religion से जुड़े हुए हैं, उन्हें Jewish people कहते हैं, तो इसराइल उस टाइम पे इसराइल में क्या थे, जादा तर लोग Jewish थे, Jew थे, यहूदी कहा जाता है हिंदी में, यहूदी थे जादा तर लोग, यहूदी धर्म से जुड़ जासे लोग थे, David feels proud of his son's respecting people, क्योंकि देखो, डेविड राजा है ना, डेविड तो इसकी respect करता ही है, इसे प्यार करता ही है, लेकिन लोग भी इसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, इसकी बहुत ज़्यादा respect किया करते थे, इसलिए डेविड को proud feel होता, कि यार यह मेर real son नहीं है, लेकिन फिर भी कितना अच्छा है, देखो, डेविड sees himself in his son, डेविड ना, अपने आपको, himself, अपने आपको देखता था, अपने बच्चे में, वो देखता था, यार जब मैं भी जवान था, तो मैं भी ऐसे ही था, जो शीला था, लोग मुझे प्यार करते थे मैं brave था, उसमें सब कुछ अपना ही वो देखता है, in the rule of David, David जब राजा था, अभी भी राजा है, people were happy and satisfied, ज्यादा तर लोग खुश थे, satisfied थे, क्योंकि David एक अच्छा ruler था, अच्छा king था, अच्छा राजा था, but Jewish people demanded more freedom, लेकिन जो Jewish people थे, जो majority में थे, वो कहते थे, हमें ज्यादा freedom चाहिए, और ज्यादा ज्यादी चाहिए, हमें एक common wealth establish करना है, democracy establish करनी है, यहाँ पे, ठीक है, ताकि राजा, राजा का बेटा राजा ना हो, हम राजा चुनके भेजे, वो ये चीजे सोचा करते थे, जो Jewish people थे, they wanted to end the rule of monarchy, और वो देश में राजा शाही खतम क करना चाहते थे, आम लोगों का राज या रूल लेकर आना चाहते थे, जैसे इंडिया में अभी है, native people were called Jebusites, अभी हम कौन से देश की बात कर रहे हैं, Israel की, king कौन है, David है, king का illegal son कौन है, Absalom है, वहाँ पे majority लोग कौन से है, Jewish है, लेकिन वहाँ के जो native है, native का मतलब होता है, असली लोग, जो यानि की मतलब, Jewish आप कहलो कि कहीं बाहर से आके वहाँ पे बस गए होंगे, नहीं बस गए होंगे, हमें नहीं पता, लेकिन Israel के जो native लोग, यानि की शुरू से जो लोग रहते थे, जो यहीं पैदा हुए है, जिनकी जाती सब कुछ, उन्हें कहा जाता है, जैबुसाइट, जैबुसाइट, ठीक है, King David belongs to जैबुसाइट, और King David भी जैबुसाइट जाती से ही है, जैबुसाइट जाती से ही है, लेकिन फिर भी Jewish people लोग से राजा बनाया है, Majority of people were Jew, Jew या Jewish कुछ भी आप कह सकते हो, यहूदी, Hence more policies and taxes were in favor of Jew people, देखो, King David राजा था, King David जैबुसाइट था, लेकिन Majority लोग क्या है, Jew है, तो उसे जादातर policies Jew के लिए बनाने पड़ेंगी, ऐसे रूल बनाने पड़ेंगे, जो Jewish people के आप कहलो favor में हो, नहीं तो वो से राजा होने से हटा देंगे, हमारे यहां भी तो जादातर policies ऐसा होता है, कि अगर हम Minority के अपक्ष में बना दें, तो फिर Majority तो हमें हटा देंगे, जब भी Prime Minister से, कि नहीं, तो इसलिए जादातर policies या जो भी taxes लगाय जाते थे, ऐसे लगाय जाते थे जो Jew people को पसंद थे, and Jebusides were humiliated by Majority, उसे humiliate किया जाता था, Jebusides को, क्योंकि वो थोड़ी की नती में थे, उन्हें यह सब हो रहा था, तो Jebusite लोगों ने plan किया, to regain their rights and position, इन्होंने कहा कि हम क्या है, native people है, हमेशा से यहां रहते आए हैं, तो हमें अपने अधिकार, अपनी position वापिस लानी है, हम राजा बनेंगे, हम राजा चुनेंगे, they plan to revolt, इन्होंने revolt, यानि कि revolution, क्रांती करने की planning की, and gorilla warfare करने की planning की, ठीक है कि हम सरकार के against लडेंगे, some people of the court of David were in support of Jebusite's revolt, राजा है डेविड, इसके court में भी, इसके आप कहलो महल के भी, कुछ मंत्री और लोग थे जो की Jebusite के पक्ष में थे, वो Jebusite को कहते थे, बिलकुल, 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 क्रांती करो, revolution करो, One of them was Achy Toffel, Achy Toffel, जो नाम हाता है शुरू में, Achy Toffel, Achy Toffel उन लोगों में से एक था, जो राजा के साथ रहते थे, मंत्री थे, महल में रहते थे, लेकिन चाहते थे कि राजा हर चाहे, an ambitious man, Achy Toffel एक ambitious man था, उसमें बहुत सारी ambitions थी, वो खुद राजा बनना चाहता था He was an advisor of King David, वो क्या था? King David का एक advisor था, सलाकार था, मंत्री था, He wanted to be king or to destroy King David's rule, वो चाहता था कि या तो मैं राजा बनूँ, या फिर King David तो कम से कम हटे, क्योंकि मैं नहीं चाहता King David यहाँ पर राजा रहे, मैं बनूँ या फिर कोई दूसरा बने, लेकिन King David जाना चाहिए, एकिटोफल यह चाहता था, करेक्टर सारे एक बर आपको याद करवा दूँ, जगा कौन सी है, इसराइल, ठीक है, इसराइल की बात हो रही है, इसराइल का राजा कौन है, King David है, King David राजा है इसराइल का, उसके बेटे का नाम क्या है, जो कि इलीगल है, एबसलम है, हाना, जो ज़्यादतर लोग है, वो कौन से है, Jew या Jewish, Yehudi, Minority में कौन है, Jebusites, जो कि कम गिनती में है, वहाँ पे कौन सा एक इनसान है, जो कि King David को हटाना चाहता है, Aquitophil, Aquitophil, आगे बढ़ते हैं, He knew, वो जानता था, कौन Aquitophil, that if he directly goes to public to replace King David, people will not help him, वो जानता था कि लोग इसे पसंद करते हैं, अगर मैं directly जाके लोगों को कहूं कि इसे हटा के मुझे राजा बना दो, तो लोग नहीं मुझे सपोर्ट करने वाले, क्योंकि मुझसे ज़्यादा सपोर्टर डेविड के ह वहाँ पर, he took support of Absalom, because he was famous among people, उसे लगा, यार मेरी बात तो कोई नहीं मानने वाला, लेकिन Absalom की बात तो सारे लोग मानते हैं, सारे लोग उसकी बात सुनते हैं, क्योंकि वो लोगों में बहुत popular है, बहुत famous है, तो किसी तरीके से Absalom को मैं अपनी तरफ कर लेता हूं, और क Absalom को राज़ा बन पाता हूं, लेकिन डेविड को मुझे हटाना है, he provokes, वो provoke करता है, ठीक है, उसको उतेजित करता है, जैसे कहता है, कान भरता है, Absalom के, to tell everyone in Jerusalem that his father is a Jebusite, so we should unthrone or dethrone him, throne का मतलब होता है, singhasan, dethrone या unthrone का मतलब होता है, कि singhasan से उतार दो, तो Absalom को क्या करता है, प्रवो करता है, उसके कान भरता है, कहता है, कि जाके न, सारे जो लोग हैं, Jewish people हैं, वो तुमें बहुत अच्छा मानते हैं, तो सभी लोगों को जाके ये कहो, कि जो तुमारे प पर Absalom, तुम ही राजा बन जाओ, ये उसने कान भरे, देखो उस टाइम पे एक सिस्टम चला करता था, वहाँ पे, तो जो Jew people थे, Jewish people थे, जो majority में थे, were used to announce a new king every 20 years, वो क्या करते थे, Jewish people जो majority में थे, ज्यादा गिंती में थे, हर 20 साल के बाद अपना एक नया राजा चुन देते थे, कि 20 साल तक ही रहने देते थे, किसी राजा को उसके पाद हटा देते थे, it was a good time to dethrone और unthrone, ठीक है, एकिटोपल कहते हैं, तुमारे पिता को राजा बने भी कई साल हो गए, तो ये अच्छा टाइम है, उसे dethrone करो, सिंघासन से हटा दो, एकिटोपल knew that he cannot become king, एकिटोपल जानता था कि वो राजा नहीं बन सकता, क्यों, क्यों नहीं बन सकता, but he can make a king of his choice, वो क्यों नहीं बन सकता पहले ये बताये जी, वो इसलिए नहीं बन सकता, क्योंकि वो शाही खूर नहीं था, royal blood नहीं था, इसलिए नहीं बन सकता था, एकिटोपल knew that he cannot become king, but he can and mega king of his choice लेकिन वो अपनी choice, अपनी पसंद का राजा बना सकता था किसे Absalom को समझ रहे हो न डेविड को तो ये पसंद नहीं करता था चाहे डेविड को ये बात नहीं पता थी कि ये मुझे पसंद नहीं करता है लेकिन ये डेविड को हटाना चाहता था अपनी मर्जी से Absalom को बनाना चाहता था एकिटोपल ने क्या किया publicly announce करना शुरू कर दिया support करना शुरू कर दिया Absalom has royal blood यहाँ पे rule लिखा है न royal है royal blood and he will work for the Jew people we should appoint him as a new king एकिटोपल ने क्या किया लोगों में गया लोगों को जाके कहता है कि दोको मैं support करता हूँ मैं announce करता हूँ मैं तुमा तुम लोगों का विश्वास चाहता हूँ क्या किस बात के लिए कि David को हटा दो Absalom को नया राजा बना दो क्यों लोग कहता है कि क्यों Absalom को बना दे तो यह लोगों कहता है तो Absalom gets more popular Absalom और ज़्यादा popular हो गया लोग उसे और पसंद करना शुरू करते है People were ready to make him king सभी लोग अभी ready थे तयार थे कि ठीक है Absalom को king बनाते हैं बहुत अच्छा अंसान है but Absalom himself क्या वो बनना चाहता था कि नहीं but Absalom was not in favor of it वो चाहता था मुझे नहीं बनना He doesn't hate his father क्योंकि वो अपने पिता को कोई hate नहीं करता था बिल्कि अपने पिता को अच्छा मानता था और उसे hate नहीं करता था वो कहता था कि मैं अपने पिता को नहीं आटाऊंगा He doesn't want to unthrone or dethrone his father वो ये नहीं चाहता था कि मैं अपने पेता को सिंगासन से उतार के खुद राजा बन जाओ वो कह रहा है मैं ऐसा बेटा नहीं हूँ भाई मुझसे ये चीज़े नहीं होंगी ठीक है लोग मुझे पसंद करते हैं अच्छी बात लेकिन मैं ये नहीं करूँगा लोगों को कहता है कि आप लोगों को चाहता है यार उसने मुझे हर एक चीज तो दी है ठीक है ना मैं रोयल बलड नहीं हूँ ठीक है उसका इलीगल बेटा लेकिन उसने मुझे हर चीज दी है मेरे पिता ने अच्छा घर सारी चीज दी है अल्दो हाला कि I am not from not from royal blood but he is trying to give me crown too crown का मतलब होता है सिंगहासन कहलो जो सिर पे पहनते है उसे क्या कहते हैं crown सिर पे पहना जाता है उसे क्या कहते है ता आज वो कहता है कि ठीक है आप लोग कह रहे हो कि मैं राजा बन जाओ राजा बन जाओ वो कह रहे है कि epsilon कहता है लोगों को कि मैं बन जाओंगा कोई दिक्कत नहीं लेकिन मेरे पिता ने मुझे हर एक चीज दी है ठीक है मैं आपने पिता की against आप कह रहे हो कि मैं आपने पिता को मार के राजा बन जो मैं नहीं बनूँगा ठीक है वो कह रहे हैं कि हए एक चीज मेरे पिता ने मुझे दी है और अगर time आएगा तो मेरे पिता मुझे राज भी सौबके जाएंगे तुम लेकिन मुझे छीरना नहीं है उनसे Absalom knows that next king will be David's brother Absalom को लेकिन ये भी पता था कि नया राजा कौन बनेगा David के बाद David का भाई David का भाई His brother deserves क्योंकि उसका भाई deserve करता था क्योंकि वो royal blood से था शाही खून से था न Absalom को ये पता था कि ये भी ओने वाला है तो मुझे बीच में डाके टांगनी अडानी चाहिए लेकिन Absalom ये भी जानता था but he is not a good person कौन अच्छा परसन नहीं है David का भाई बल्कर इंसान है गंदा इंसान है और Jewish people उसे बिलकुल लाइक नहीं करते जो नया राजा बनेगा डेविड का भाई ना तो लोग उसे बसंद करते वह वैसे भी अच्छा इंसान नहीं है एकी टोपल कहता है Absalom को that his father is weak now वो कह रहा है तुमारे पिता अभी बहुत कमजोर हो चुके है उमर हो चुकी है you have the quality to become king और सारे लोग तुमें पसंद करते है तुमारे अंदर हर एक तरीकी की quality है it doesn't matter you are royal blood or not और वो कहता है कि कोई दिक्कत नहीं तुम royal blood हो की नहीं शाही खुन हो की नहीं पिता का तो खुन है ना तुमारे अंदर वो शाही है बस बहुत है वो कहता है it is perfect time to challenge your father वो कहता है एकी टोपल कहता है एक सिलम को कि डेविड का भाई बनेगा वो बहुत गंदा है एकी टोपल उसके कान भरता है वो कहता है कि उसके बाद नया राजा बनेगा डेविड का भाई लोग तो उसे वैसे नहीं पसंद करते हैं तुम ही बन जाओ न perfect time है अपने पिता को challenge करो बनो राजा देखते हैं अब आगे क्या होता है एबसलम refuse to challenge his father लेकिन एबसलम एक बहुत अच्छा बच्चा है वो गहरा मुझे नहीं अपने पिता को challenge करना भाई मेरे लिए मेरे father सब कुछ है तो मैंने challenge करूँगा एकिटोपल फरसे उसे कहता है perhaps your father himself wants to fight you for crown and take it वो कहता है कि शायद perhaps शायद तेरे पिता ही ये चाहते हो तेरे पिता तुझे ये कहते हैं कि तू best है कि तू राजा बनने के लाइक है कि तू best इंसान है राज को संभाल सकता है ये तो कहते है न तेरे father वो कहते है कि हो सकता है तेरे पिता चाहते तेरे पिता directly तो तुझे दे नहीं सकते है सिंगासन क्योंकि उसे अपने तेरे पिता को भाई को देना है सिंगासन तो directly तुझे नहीं दे सकते काईदे से तो भाई को देना है न तो कहता है कि हो सकता है कि तेरे पता चाहते हो कि तु लड़के उन से ले ले क्योंकि वो ज़्यादा काबल तुझे समझते हैं एकिटोपल और एकिटोपल ऐसे में अपने आप से एक आरमी भी प्रिपेर कर लेता है और उन में से ही एक था शिमेई एक आप कहलो एक और इनसान था और उसे शिमेई को मेजिस्ट्रेट बनाया जाता है और शिमेई डिकलेर करता है सेडिशन एज लीगल सारी बाते आपको समझाता हूँ तो एकिटोपल क्या करता है एक आर्मी बना लेता है अपने कि हम उसे हटाते है राजा को ठीक है और उन में से एक इनसान था शिमेई शिमेई को वो मेजिस्ट्रेट बना देते हैं मानलो की जज बना देते हैं और वो जज कहता है कि आज से सेडिशन यानि कि राजदरो कोई आप कहलो की इलीगल नहीं है कोई राजदरो करता है तो करे ये गलत नहीं है राजदरो का मतलब होता है कि राजा के खिलाब बगावत ये उसने इसलिए किया ताकि एकिटोपल एबसलम को कहे कि चलो अभी तो बगावत भी लीगल है बगावत करते हैं ठीक है ठीक है और जो भी आप कहलो कि डेविड की अगेंस्ड थे उन्हें फ्री कर देते हैं, ठीक है, मतलब जेलों में इसे निकाल देते हैं, ताकि करांती करें, तो आप कहलो, एक और प्रीस्ट था, कोरा, एक प्रीस्ट वो भी एकिटोपल के साथ आ जाता है, Absalom अभी तक भी आप कहलो कि दोनों तरफ था, वो कह रहा था कि हमें करांती करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, and he doesn't want to dethrone his father, he started crying, वो रोना शुरू कर देता लोगों के बीच में, लोग कह रहे थे, people started loving and supporting him, लोग कह रहे थे, हम तुमारे साथ है, हम तुमारे साथ है, लड़ो, तो वो लोगों की बात में आके, सारे लोग जाते हैं, कठा हो कि डेविड के पास, Absalom भी, Aquitopel भी, कोरा भी, शिमेई सारे, ठीक है, डेविड को पता चलता है, कि वो मुझसे लड़ने आ रहे हैं, डेविड gets to know everything, he goes to people and threaten them, वो लोगों के पास जाता है, लोगों को कहता है, धमकाता है, कि, आज भी, तुमारा असली राजा मैं ही हूँ, मुझे कोई सिंघाच्छन से हटा नहीं सकता, ना हटाने वाला पैदा हुआ है, मैं ही तुमारा राजा हूँ, मैं ही तुमारी अच्छे के लिए सोच सकता हूँ, डेविड wins without fighting, and tells people that he is best king of all, उसे लड़ना भी नहीं पड़ता है, क्योंकि उसे लड़ने के लिए फिर कोई सामने आता ही नहीं है, यहां पर खत्म हो जाती है, यह पोईम, तो अभी मुझे बताना लिखके कैसी लगी आपको पोईम, कोई भी चीज ना समझाई हो, तो comment box में लिख देना, अभी आप लोग PDF के बारे में कई पूछ रहे थे, तो PDF और अभी यह सारी 5 वीडियो, यह 5 वीडियो के मैंने प्लेइलिस्ट बना दी, और 5 PDF भी बना दीए, यह सारे अभी मैं इस वीडियो के बाद, ग्रूप में, टेलिग्राम, वर्टसाइब के उपर शेर कर दूँगा, थांक्यू फॉर वोचिंग बच्चो, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेर करना, ताकि जास से जादा बच्चों तक हमारी यह वीडियो पहुंचे, अपना घ्यान रखिएगा, थांक्यू फॉर वाचिंग, बाई बाई, और अच्छे से पेपर भी लिखना सारे बच्चे,